नमस्कार किसान भाइयों किसान भाइयों white fly यानी सफेद मक्खी हमारे फसलों सब्जियों के लिए इतनी बड़ी सरदर्द बन चुकी है, खासकर ऐसे किसानों के लिए जो किसान सब्जियों की खेती करते हैं। क्योंकि जब भी हमारे सब्जियों में whitefly का अटैक होता है तो ये whitefly हमारे सब्जियों के लिए काल बन जाता है। इस whitefly यानी सफेद मक्खी के वजह से हमारे फसलों सब्जियों में तरह तरह के वायरस का अटैक होता है, जिसे कंट्रोल करना बहुत ही मुश्किल हो जाता है, जिससे फसल बुरी तरह से बर्बाद हो जाता है। और सबसे बड़ा प्रॉब्लम तो ये होता है कि इस whitefly यानी सफेद मक्खी के अटैक को शुरुआती दिनों में आइडेंटिफाई करना बहुत ही मुश्किल होता है, क्योंकि उस समय ये काफी छोटे-छोटे होते हैं और पत्तों के नीचे छुपे रहते हैं, जिस वजह से ये आसानी से किसानों के आंखों में आते नहीं। और जब तक किसानों के आंखों में आते हैं तब तक ये हमारे फसलों सब्जियों को बहुत ही ज्यादा नुकसान पहुंचा चुका होता है। तो ऐसे में आपको क्या करना होगा कि आप शुरुआत में ही whitefly के अटैक को आइडेंटिफाई करें और उसे कंट्रोल करने की प्रयास करें। और ये आप कैसे करेंगे आपको इस वीडियो में डिटेल में बताऊंगा। और अगर आपके फसलों सब्जियों में ऑलरेडी whitefly का अटैक बहुत ज्यादा हो चुका है तो भी आप बेफिक्र निश्चिंत होकर इस वीडियो को देखिए, क्योंकि इस वीडियो में आपको कंप्लीट शुरू से लेकर अंत तक पूरा सॉल्यूशन मिलने वाला है। तो इसीलिए वीडियो को बिना स्किप किए पूरे ध्यान से देखिए, समझिए, फिर अपने फसलों सब्जियों में प्रयोग करिए। आपको 100% whitefly से पूरे तरह से छुटकारा मिल जाएगा। तो किसान भाइयों, सबसे पहले समझते हैं कि whitefly यानी सफेद मक्खी की life cycle कैसा है, कैसे ये हमारे फसलों सब्जियों को नुकसान पहुंचाता है और क्या-क्या नुकसान पहुंचाता है। क्योंकि इस चीज को अगर आप अच्छे से समझ लोगे तो इसको आगे चल के आपको कंट्रोल करने में काफी ज्यादा आसानी होगा, इसीलिए इसे समझना काफी जरूरी है। तो पहले जान लेते हैं इसके life cycle के बारे में। तो देखो, इसकी whitefly यानी सफेद मक्खी की life cycle जो है वो चार चरणों में होता है, यानी चार स्टेज में होती है। अंडे, नीफ, पुपा और अडल्ट। नीफ अंडों से बाहर निकलते हैं और पत्तों से रस चूस कर खाते हैं। फिर जब नीफ पक जाते हैं तब वो कई बार निखरते हैं, फिर पुपा बन जाते हैं। फिर अंत में पुपा से whitefly निकल आते हैं और whitefly वापस अंडे देते हैं और इनकी life cycle इसी तरह से दोबारा फिर से शुरुआत हो जाती है, शुरू हो जाती है। अब अगर बात करें कि whitefly हमारे पौधों को क्या-क्या नुकसान पहुंचाता है, तो देखो, पौधों के पत्तियों में जो भी मिनरल्स, न्यूट्रिशंस वगैरह मौजूद रहता है, whitefly उसे चूस कर खाते हैं, जिससे पौधे कमजोर हो जाती है, पौधे की ग्रोथ अचानक से रुक जाती है। इस वजह से पौधों में नई फल फूल आना बंद हो जाती है, जिससे हमें उपज में तेजी से गिरावट देखने को मिलती है। इसके अलावा पत्तियां पीला पड़ने लगती है, पत्तियां मुरझाने लगती है और इतने में whitefly रुकता नहीं, ये हमारे फसलों सब्जियों में तरह तरह के वायरस भी फैलाता है, जिससे हमें और भी ज्यादा नुकसान का सामना करना पड़ता है। इसीलिए हमें शुरुआत में ही whitefly को आइडेंटिफाई करके उसे कंट्रोल करने की कोशिश करनी चाहिए। और ये आप कैसे करेंगे, तो देखो, इसको आप एक तो पहला मैनुअली खुद से पत्तों के नीचे चेक करके पता कर सकते हो कि आपके फसलों सब्जियों में whitefly का अटैक हुआ कि नहीं, क्योंकि ये पत्तों के नीचे ही रहता है, तो आप नीचे देख के पता कर सकते हो। और अगर ये किसी कारण पॉसिबल ना हो तो आप क्या कर सकते हो कि आप अपने प्लॉट में, अपने खेत में येलो Sticky Trap को लगा सकते हो।
इससे क्या फायदा आपको मिलेगा कि जब भी ये white fly in yellow colour को देखेगा तो इससे आकर्षित होकर इस पे आके बैठेगा और जैसे ही इस पे आके बैठेगा इस पे चिपक के रह जाएगा। इससे आपको दो तरह के जो फायदे होंगे, पहला तो ये कि इससे आप white fly के life cycle को आसानी से ब्रेक कर पाओगे। दूसरा, आप येलो Sticky Trap पे देख के आसानी से पता कर सकते हो कि आपके प्लॉट में, आपके खेत में white fly का अटैक हो चुका है। ये येलो Sticky Trap आप कहाँ से खरीद सकते हैं, तो मैंने इसकी ऑनलाइन अमेज़न की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप चाहे तो वहां से जाके खरीद सकते हैं। अब बात करते हैं वीडियो में सबसे जरूरी कि हम इस white fly के अटैक को आसानी से कैसे कंट्रोल कर सकते हैं। तो देखो, अगर संभव हो, पॉसिबल हो, तो आप क्या कीजिएगा कि अपने प्लॉट में जाइए और देखिए जिन पौधों पे, जिन पत्तियों पे white fly का अटैक काफी ज्यादा हो चुका है तो उनकी कटिंग करके अपने प्लॉट से निकाल फेंके, अगर पॉसिबल हो ये तो। और अगर ये पॉसिबल ना हो तो भी कोई बात नहीं, क्योंकि अभी आपको मैं कुछ ऐसा कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ जिसके इस्तेमाल से आपको 100% white fly से छुटकारा मिल जाएगा। लेकिन इससे पहले कहना चाहूंगा कि अगर आप चाहते हैं कि मैं आप जैसे किसानों के लिए इसी तरह के वीडियोस बनाता रहूं तो इसमें आपको थोड़ा मेरी मदद करना पड़ेगा, जिसमें आपका एक पैसा भी नहीं लगेगा। आपको सिर्फ इस वीडियो को लाइक करके अपने संगी साथी किसान भाइयों के साथ शेयर करना है और आपके मन में जो भी सवाल या सुझाव हो वो नीचे कमेंट करके जरूर बताइएगा। और साथ ही आप ये भी बताइए कि आप इस वीडियो को किस शहर, किस जिले, किस गांव से देख रहे हैं। और अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बगल वाली बेल की घंटी भी दबा लीजिए, ताकि मेरी सभी वीडियोज आपको सबसे पहले मिलती रहे। अब वीडियो में वापस आते हैं और बात करते हैं white fly को कंट्रोल करने के लिए सबसे असरदार, बेस्ट और कारगर कॉम्बिनेशन कौन सा है और उसे इस्तेमाल करने का सही और इफेक्टिव तरीका क्या है। तो देखो, इस कॉम्बिनेशन में आपको जो जो लेना है उसमें से पहला है फ्लोनिकामाइड 50%। ये टेक्निकल आपको यूपीएल की उलाला में देखने को मिल जाएगा। इसका डोज आपको लेना है 60 से 70 ग्राम 200 लीटर पानी के हिसाब से। इसके बाद दूसरा जो आपको लेना है वो है प्रोक्लेम। इसमें आपको इमामेक्टिन बेंजोएट 5% देखने को मिल जाएगा। इसकी आपको डोज लेना है 100 ग्राम 200 लीटर पानी के हिसाब से। अच्छा, एक बात मैं क्लियर कर दूं कि ऐसा नहीं है कि जो भी दवाइयों के बारे में मैं इस वीडियो में बताऊंगा आपको सिर्फ वही लेना है। अगर उसी सेम टेक्निकल का दवाई कीटनाशक आपको किसी दूसरे ब्रांड में मिल जाए, दूसरे कंपनियों में मिल जाए, तो आप उसे भी ले सकते हैं। वो भी इतना ही कारगर रहेगा जितना ये सब कारगर रहेगा। बस आपको देखना है कि वो ब्रांड अच्छा हो, कोई लोकल कंपनी ना हो। खैर, इस कॉम्बिनेशन के साथ आपको और क्या क्या लेना है, तो आपको एसेटेमाप्रीड 20% वाला 100 ग्राम 200 लीटर पानी के हिसाब से लेना है। और इसी कॉम्बिनेशन में आपको नीम ऑयल और एनपीके भी लेना है। नीम ऑयल कम से कम 10,000 से 20,000 पीपीएम वाला लेना है, 200 एमएल 200 लीटर पानी के हिसाब से। इसके बाद एनपीके कौन सा लेना है, तो आप बारह चालीस तेरह जीरो बावन चौंतीस या बारह इकसठ में से कोई एक ले सकते हो, 500 ग्राम 200 लीटर पानी के हिसाब से। इन पांचों का कॉम्बिनेशन बना के अगर आप स्प्रे करेंगे तो आपको 100% white fly से छुटकारा मिल जाएगा। एक बार फिर से बता देता हूँ इस कॉम्बिनेशन में आपको क्या क्या लेना है।
फ्लोनिकामाइड 50 परसेंट वाला जो यूपीएल की उलाला में मिल जाएगा, इसका डोज आपको 60 से 70 ग्राम 200 लीटर पानी में लेना है। इसके बाद प्रोक्लेम जिसमें इमामेक्टिन बेंजोएट 5 परसेंट वाला आता है, वो आपको 100 ग्राम 200 लीटर पानी के हिसाब से लेना है। तीसरा जो है एसेटेमाप्रीड 20 परसेंट वाला, ये आपको 100 ग्राम 200 लीटर पानी में लेना है। इसके बाद चौथा जो है वो है नीम ऑयल 10,000 से 20,000 पीपीएम वाला, 200 एमएल 200 लीटर पानी के हिसाब से। पांचवा आप कोई भी एक एनपीके बारह चालीस तेरह या जीरो बावन चौंतीस या बारह इकसठ में से ले सकते हैं 500 ग्राम 200 लीटर पानी के हिसाब से। ये कॉम्बिनेशन सबसे बेस्ट और असरदार है white fly को कंट्रोल करने के लिए। और ये कॉम्बिनेशन आप किसी भी फसल में किसी भी स्टेज में कर सकते हो। इस कॉम्बिनेशन से फ्लावर ड्रॉपिंग की समस्या भी नहीं होती है। तो मतलब ये है कि आप इसे फ्लावर के स्टेज में भी स्प्रे कर सकते हो, उस समय भी आपको ये फायदा देगा। सिर्फ आपको तेज धूप में इस कॉम्बिनेशन का स्प्रे करने से बचना होगा, मतलब आपको शाम के टाइम स्प्रे करना चाहिए। अब अगर बात करें कि कितने दिन बाद इसका दोबारा स्प्रे कर सकते हैं, तो देखो अगर white fly का अटैक बहुत ही एक्सट्रीम, बहुत ही ज्यादा हो चुका है तो चार से पांच दिन के बाद आप इसका दोबारा स्प्रे कर सकते हैं। और अगर मीडियम है, थोड़ा बहुत white fly का अटैक है, तो आप इसे आठ से दस दिन बाद स्प्रे करें दोबारा इसका। और अगर अभी शुरुआती दिनों में है तो आप पंद्रह दिन के बाद इसका दोबारा स्प्रे कर सकते हैं, आपको काफी ज्यादा बेहतरीन रिजल्ट देखने को मिलेगा। और अगर आपके फसलों सब्जियों में Thrips का अटैक हुआ है, उसे कैसे कंट्रोल करना है, तो आप यहाँ क्लिक करके इस वीडियो को देखिए। इस वीडियो में सब कुछ अच्छे से डिटेल में बताया है। मिलेंगे इसी वीडियो में।